Ayushman bharat योजना के अंतर्गत कार्य करने वाले वीएलई को काफ़ी बार अपडेट देने जा रहा हूँ। दोस्तों, आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि अब Ayushman bharat योजना का पोर्टल किस प्रकार से login करना है। login को लेकर बहुत बार अपडेट आया है। साथ ही साथ दोस्तों, Ayushman bharat Bis portal पे कुछ प्रॉब्लम आ रही है, यह अभी मेंटेनेंस के तौर पे वर्क कर रहा है। तो दोस्तों, अगर आप Ayushman bharat योजना का वर्क करते हो, PMJAY में काम करते हो, BIS portal को login करते हो, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत बड़ा बदलाव कर दिया गया है। चलिए दोस्तों, इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और जान लेते हैं इस इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल को देख रहे हो, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, क्योंकि वीडियो को एक लाइक करने में आपका कोई भी पैसा नहीं लगता है, लेकिन उस लाइक के बदौलत हमें काफ़ी मोटिवेशन, काफ़ी इंस्पिरेशन मिलती है, जिसके तहत हम आपके लिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस, जेन्युइन वीडियोस रोज़ाना लाते रहते हैं। तो यारो, जिस भी वीडियो को देखें उसे कम से कम एक लाइक ज़रूर कर दिया करें। चलिए दोस्तों, इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और जान लेते हैं इस इंपॉर्टेंट अपडेट के रिगार्डिंग। तो सबसे पहले दोस्तों, आपको आना है PMJAY के ऑफिशियल वेबसाइट पे। जब आप इस पे आएंगे pmjay.csccloud.in, इस पे जैसे ही आप आएंगे दोस्तों, तो यहाँ पे आपको अपना Aadhaar नंबर डालना है। Aadhaar नंबर डालने के बाद आपको कंफर्म पे क्लिक करना है, प्रोसीड आपको करना है। जैसे ही आप प्रोसीड करेंगे, आपका बायोमेट्रिक डिवाइस का लाइट जल जाएगा। उस पर अब आपको अपना फिंगर रखना है और फिंगर रखने के बाद आपको login करनी है। यानी कि दोस्तों, पहले जो इशू आती थी, किसी भी स्टेट का CSC ID लेकर किसी अनदर स्टेट के VLE किसी भी अनदर स्टेट के लोगों का Ayushman bharat golden card बना देते थे, जहां पे इसका वर्क अभी पूरी तरह से चालू नहीं हुआ था। तो ये सभी इशू अब बंद हो जाएंगे। अब Ayushman Bharat BIS portal login करने के लिए VLE को अपने अंगूठा का निशान या फिर अपने थंब प्रिंट का निशान देना होगा, अपने आप को फिंगरप्रिंट देना होगा। चलिए दोस्तों, इसे कैसे करना है वो मैं आपको करके दिखाता हूँ। मैं यहाँ पे एक वीडियो रखा हुआ हूँ, मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ। सो फाइनली दोस्तों, मैं इसको प्ले करता हूँ और आपको मैं दिखाता हूँ। सिंपली दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऐसा कुछ इंटरफेस आपको देखने को मिलता है। बायोमेट्रिक डिवाइस को आपके अपने कंप्यूटर से कनेक्ट रखना है और यहाँ पे आपको अपना Aadhaar नंबर डाल देना है। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे जो Aadhaar नंबर डाला जा रहा है उसको देख लेते हैं। Aadhaar नंबर डालने के बाद दोस्तों क्या करना होता है, सिंपल सा फंडा है, आपको अपने फिंगरप्रिंट स्कैनर पे आपको अपना फिंगर रखना होगा और वहाँ पे आपको स्कैन पे क्लिक करना होगा। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, प्रोसेस यहाँ पे डेमो ऑथ का चल रहा है। डेमो ऑथ का प्रोसेस जैसे ही चलता है, सिंपली आपको स्टार्ट कैप्चर पे मोड पे टिक करके स्टार्ट कैप्चर करना है। देखिए दोस्तों, जैसे यहाँ पे दिखाया गया है और यहाँ पे फिंगर रखा जा रहा है, ये फिंगर स्कैन ले लिया। स्कैन लेने के बाद दोस्तों सिंपली आपकी जो है BIS portal login हो जाएगी। दोस्तों अभी login करने में आपको एक इशू देखने को मिलेगा। यहाँ पे अगर आप login करोगे तो ये और स्टेट not configure का इशू आएगा, जो कि कल से ही आ रहा है। मैंने इसके ऊपर एक वीडियो भी दिया है जिसमें मैंने बता रखा है। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे ऐड पे क्लिक हो गया, मैं इसको बैक करता हूँ।
यहाँ पे ओके, चलिए इसको मैं बैक करता हूँ। तो दोस्तों स्टेट नॉट कॉन्फ़िगर का एरर आपको देखने को मिलेगा, जैसा कि Ayushman bharat में कल से ही आ रहा है। तो यही बहुत बड़ा अपडेट है कि अब आपको Ayushman bharat login करने के लिए फिंगरप्रिंट की ज़रूरत होगी। बिना फिंगरप्रिंट के Ayushman bharat Bis portal को login नहीं किया जा सकेगा। सिंपली Aadhaar नंबर डालिए, कंफर्म Aadhaar पे क्लिक करिए और अपना बायोमेट्रिक दीजिए, आपका login हो जाएगा। login होने में अभी प्रॉब्लम आ रही है, मैंने इसको ऊपर आपके एक वीडियो दिया था, यहाँ पे मैंने वीडियो आपको दिखाया है, BIS portal में एक इशू आ रहा है, तो इस वीडियो को ज़रूर देख लीजिए और इसका सॉल्यूशन भी मैंने बता रखा है। तो दोस्तों अब बहुत बड़ा अपडेट है, बहुत अच्छी बात भी है। जो लोग चाहते थे कि Ayushman bharat login में फिंगरप्रिंट दे दिया जाए, अब आप हमें बताइए कि ये नया अपडेट BIS portal का, CSC का और स्टेट टीम का आपको कैसा लगा। अब बायोमेट्रिक से अंगूठा देकर ही, फिंगरप्रिंट देकर ही login होगा, तो ये अपडेट आपको कैसा लगा तो दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।